कि यहां पर कुछ भक रहे हैं जो आज हम लोग सेलिंग के लिए दिखाएंगे तो वीडियो पूरा देखें आखिर तक देखें चैनल को सब्सक्राइब कर ले बैल एकन को क्लिक कर ले शूट की रिगार्डिंग को इनक्वेरी है तो डिस्क्रिप्शन में में इस्टेग्राम आपको मिल जाएगा में लिए डियम करके आप लोग में से कॉंटेक्ट कर सकते हैं या फिर सामीन भाई का नंबर स्क्रीन के ओपर होगा आप लोगिन से भी में नंबर ले सकते हैं और डॉक्टर साब जो रहेंगे वीडियो के अंदर सारी बखरों की डिटेल जो होगी बखरों डियम को में मीरा तो वीडियो को शूरू करते है या था अ वो कानपुर गया. माशा अला dumpedूर गया. माशा अला माशा आला माशा अला. तल तीन बक्रे बैंगलोर गए है first और 5 तरिक से ही लेक ZipD पश्तरिके बाद ﷺ माशाळला । बकरों की तैयारी सब की अच्छी है हमने कापी दफाद दिखा है ना लोगों को और अल्ला कुर्बानियों को कबूल करें उनकी जो चाहाओ है वो पूरी हो जाए लोगों का शौक पूरा हो जाए लोगों कि जो नियत होती है कि साल बढ़ स आमीन आमीन तो शाकिर बाइब आज जो आज वीडियो बना रहे है यह किसी कस्टमर के बकरे है सभीर बाइब आज हम लोग दो वीडियो बनाएंगे एक पहली वीडियो जो रहेंगे इसमें हमारे मुंबई के कस्टमर है अनस भाई उनके तीन खसी बकरे हम बताएंगे जिसमें दो खसी बकरे अल्मोस्ट नाइटी टू 90 केजी के है और एक खसी बकरा माश्यालों का बहु तो इन लोगों के तीन चार है जिसमें वराइटी सो गोट से माश्याला मतला वो वीडियो भी लोगों को अलग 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 रेंज के मिलेंगा और लो बजट से लेके अच्छे बजट तक है एक एक एग्जेम्पल दू तो पच्छी सदार से लेके दो सवादो लाग तका म इसके बाद दूसरी वीडियो एक और बनेगी इंशाला इस यह पहला बकरा अनस भाई का माश्याला मिल्की वे गोट फार्म की आपको तैयारी पता चलेगी और फिर बक्रे जो है यह सेलिंग के लिए भी है ठीक है वो भी आपको हम लोग इंशाला पूरी डिटेल बता दे अनस भाई का जी समय भाई क्या डिटेल पर है यह बक्रा डोक्टर साब समय यह अजमेरा बोलो या सिरोही बोलो सिरोही ब्रीड में माशाला बच्चा है अच्छा खुबसूरत अच्छी बैठा कोला माशाला है खसी बच्चा और अभी नया ही आट दात पे शिफ्ट पर श अच्छे कमान वाला बक्रा जो बोलते ना लोग वैसा बक्रा है या सिरोही बख्री होती है लेंथ होता है कलर्र पैटन होता है मंशाला सब्ही चीजों में बच्चा माशाला बच्चा शाधा करो इसका यह च्छी नी yag बना वट अब माशाला फशूरत बख्रा है इनका कुछ रीट बगेरा कुछ बटाया है अनस भाई ने रेट अनस भ कर लिए है तो शाकिर साब बताएंगे डॉक्टर साब इसका क्या रेट वगेरा बताएं इसको फिफ्टी टू थाउजन टू थाउजन रुपीज इसका कोट कर रहे है और जो भी होगा नेगोशेट वगेरा वो कस्तमर से बात होगी उसके बाद आपको बता दी जाएगा नंबर तो सामीन भाई काई नंबर होगा और कोई भी अगर डील थोड़ी क्लोज में आएंगी तो ओनर का नंबर सामीन भाई दे देंगे पार्टी डैरेक्ट ओनर से बात कर सकते हैं कोई प्रॉब्लम नहीं चीक है तो 52,000 अभी इसका रोपोट कर रहे हैं अगर आपको बख्रा पसंद है तो सामीन भाई को कॉंटेक्ट करें सामीन भाई आपको डायरेक्ट ओनर का भी नंबर दे देंगे इंशालला अभी हम लोग दिखाएंगे दूसरा बख्र अगर अभी बिग जाता है वीडियो के थूँ तो इतकी क्या तरकी वेसकी हंड्रेड रुपीज पर डे के हिसाब से बख्रा आप फाम पर रखोगे तो आपको सौ रुपर पर डे के हिसाब से देना पड़ेगा ऐसे भी अपना खसी की पलाई 3000 रुपी तो जितने दिन के ल सौजत में आएगा ना ये डॉक्तर साब हां सोजत में हलका क्रॉस है बट ज्यादा सौजत में गया है लेकिन अगेन वापस अच्छी घाट वाला बख्रा है और खुपसूरती में है क्या डीटेल होगी इसकी डॉक्तर साब अच्छा पिंक में बोल सकते है थोड़ा रेड अब इसने भी फ्रेश निकाला है ठीक है और बस मतलब एक अच्छी बैठक में है खुपसूरत बच्चा है कुरवानी के लिए किसी को चाहिए तो माशालला दोनों तरफ से ही बता दो नहीं पर थोड़ा हाथ में कम रूक रहा है यह देखो और यह सारे बखरे पलाई के है बखरे पके बखरे हैं आपने खुद ने देख लिए अभी अटीवनेस कितनी है माशालला बखरे के अंदर अब्सके प्राइस क्या कोट कर रहे इसका 34,000 धरी 44,000 भी चौतिस अजार रहे हो रहे हैं और निकोशेट हो गा इशाला कर देंगे लिए ना तो मैं 34,000 रेट बोल दिया आपने, यह 71 kg का फ्रेश आंड़ात किया हुआ बच्चा है, इसकी हाइट 34-35 की है, और आस्किंग प्राइस इसका 42,000 है, 42,000, 71-72 kg का बखरा है, 34 की हाइट है, 42,000 इसका आस्किंग अमाउंट है, इसमें निगोशेट होगा ना, कुछ करवा देंगे, जैसे कॉल का आएगे उसके साब से, इसका बात कर लेंगे, डायरेक्ली कस्टमर का भी नमर में जाएगे, इसका बखरा है, इसका बखरा है, माशाला, तो इसमें तोड़ा नेगोशेट भी हो जाएगा, तो रेट तो अलम्दूल्ला सही है, बकरा भी कॉलिटी का है, पहली बात तो फांगा पला हुआ है, सैड बच्चा है, और यह रेट में मिल रहा है, तो मैं बोलूगा, चीज चोड़ी इसको ठोड़ा इसको चलते वै कि जाने देखो है, यह देखो माशाला, सो गाइस, यह बकरा देखो आप माशाला, वाई, दिल खुश हो गया बाई, दोक्तर साब, क्या चीज निकालगा आपने, आपने अल हम्दूल्ला, अल हम्दूल्ला, अनस बाइका है, अनस अपने पास ही पंच हुआ बच्चा और अन्हमदिल्ला बहुत अच्छा सेट हो गया कितने टाइम से अपने पास आठ से दस मैने के बीच में आठ से नौ मैने युआ इसको और क्या वेट पे आया है यह बक्रा भी 86 kg पे पहले था आज का लाइव बेड एंटी 133 kg 133 kg अभी 133 kg पर आया था दस मैने में इसने मेरे अंदाज से 50 kg प्लस का 11 मैना पक्रो इद बाद आया था अभी इद को थोड़ा टाइम कोई बचा है हाँ 11 मैना पक्रों बहुत अच्छा तयार हुआ बक्रा माशालों और वह से माशाला पूरी खसी वाली टोटल बनावत ले लिया बगरे ने फ्रेम क्या खुला है माशाला बहुत ही अलग क्या बताना इसका प्राइस बगेरा क्या है प्राइस वन लैक थर्टी थाउजन में है यह बक्रा नेगोशेट हो जाएगा डैरेक्ट ओनर का नंबर दे देंगे इसको भी इंट्रेस्ट है जी जी तो डैरेक्ट ओनर से बात कर सकते है अला चाहे तो माशाला बक्रा एक्टीव बहुत है पहले इसका फेस इदर था तो उसको इस तरफ करके खड़ी के तो थोड़ा शान्त है लेकिन बक्रा है वहाई इतने टैंपरेचर इतना हीड होने के बाद भी बक्रा एकदम नॉर्मल खड़ा है और यह बेट पे भी देखो हाप ने रहा है हाप ने रहा हो कि वह हाप नेरा उल्टे का भागने को देख र पैड की साइज है जो चेस्ट होगे रहा है ना इसका लाइफ देखने जैसी चीज है बहुत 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 माशा आलला वन लाग 30,000 कोट कर रहा है और स्लाइटी निगोशेट हो जाएगा डिरेक्ली कॉंटेक्ट आपको ओनर से भी करवा दे इसके बाद कुछ और क्लाइंस के दो से तीन और क्लाइंस के अपने बाद बकरे हैं उनको सब को मिला के हम लोग एक ही वीडियो में शो करते है छी अलग ताइब के अलग एलग रेंज के बकरे है इन्शालला अच्छी वराइटी लोगों को देखने मिलेगी ठीक चलेगा तो ये वीडियो क्लोस करते हैं जो भी बखर आपको तीनों में से पसंद आया हो मैं परसनली आपको बोलूँगा का आप फार्म पर आओ देखो पसंद करो उसके बास होदा करो सारी चीजे अपनी आखों से देखने वाली चीजे हैं माशाला कैमरा मुबाइल चलेगा ओके चली अल्लाः आपिस